नमस्कार दोस्तों mybigguide स्मार्ट क्लास में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं Ms Word में आप इस तरीके के Envelope को प्रिंटर से प्रिंट कैसे निकाल सकते हैं, इसकी सेटिंग कैसे करते हैं। वैसे तो ये ऑटोमेटिक सेटिंग होती है Ms Word में, लेकिन फिर भी एक तरीका हम आपको और भी बताएंगे कि आप मैनुअल सेटिंग करके भी इस तरीके के Envelope को प्रिंट कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं ये कैसे करते हैं। Envelope को प्रिंट करने से पहले अगर आप मार्केट से जो भी Envelope लेके आए हैं उसे एक बार पैमाने से नाप लें कि उसकी लेंथ कितनी है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो Envelope है ये कुल 9 इंच का है और इसकी जो चौड़ाई है वो 4 इंच है। तो यही साइज़ आपको Ms Word में भी सिलेक्ट करना है। इतना करने के बाद अपने प्रिंटर की ट्रे को ओपन कीजिए और इस Envelope को वहाँ पर लगा दीजिए। यहाँ पर आपको ये देखना है कि जब आप Envelope लगाएं तो आप अपने प्रिंटर में इसको अच्छे से फंसा दें। आपके प्रिंटर में अगर laser printer है तो इस तरीके से खिसकाने के लिए वहाँ पर दो नॉब दी गई होंगी, इस नॉब को खिसकाकर Envelope को अच्छे से वहाँ पर फिट कर दें।
Ms Word को ओपन कर लीजिए। रिबन में आपको मेलिंग का ऑप्शन दिखाई देगा तो इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर सबसे कॉर्नर में आपको दिखाई देगा एनवेलप्स, तो इस पर चले जाइए और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक डिलीवरी एड्रेस और एक Return Address. तो डिलीवरी एड्रेस में आपको वही एड्रेस डालना है जहाँ पर आप उसे भेजना चाहते हैं। तो यहाँ कोई भी एड्रेस आप टाइप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए mybigguide dot com type कर देते हैं। तो आप देखेंगे हमने यहाँ पर my big guide dot com Uttar Pradesh type कर दिया है और इसके बाद रिटर्निंग एड्रेस में भी हम यहाँ पर नाम टाइप कर देते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर, अ, रिटर्निंग एड्रेस और डिलीवरी एड्रेस दोनों टाइप कर दिए हैं। आपको यहाँ पर जो Envelope आप प्रिंट करने वाले हैं उसका प्रीव्यू आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, वो किस तरीके से प्रिंट होगा। इसके बराबर में एक ऑप्शन और दिया गया है फीड का, तो इस पर क्लिक करके आपको ये अपने प्रिंटर के हिसाब से सेट करना है कि आप अपने प्रिंटर में जो भी, अ, Envelope फिट कर रहे हैं या प्रिंट के लिए आपने जो Envelope लगाया है वो किस तरीके से लगाया है। अगर सेंटर में है तो आप इस वाले पर टिक कर दीजिए, अगर आप साइड में लगा रहे हैं, क्योंकि अलग-अलग प्रिंटर्स में ये अलग-अलग तरीके से होता है, तो जिस तरीके से भी आप अपने प्रिंटर में Envelope को फिट कर रहे हैं उस आइकन पर क्लिक कर दीजिए। अगर आपके प्रिंटर में आप Envelope को इस तरीके से लगा रहे हैं तो आप इस तरीके से इस आइकन को क्लिक कीजिए। और अगर आप अपने प्रिंटर में Envelope को सेंटर में, जैसे अभी हमने वीडियो के शुरू में लगाया था उस तरीके से लगा रहे हैं, तो आप इसे इस तरीके से टिक कर दीजिए। अब यहाँ पर फेस अप और फेस डाउन का भी ऑप्शन दिया गया है कि आप कौन सा हिस्सा ऊपर रख रहे हैं, यानी यहाँ पर ये फेस डाउन का ऑप्शन है, यहाँ पर जो ओपन वाला पार्ट है वो ऊपर है और जो डाउन वाला पार्ट है जो जिस पर प्रिंट होकर आएगा वो नीचे है। लेकिन अगर आपके प्रिंटर में, अ, प्रिंट ऊपर की तरफ से होता है तो आप इसे फेस अप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये दोनों ऑप्शन इस तरीके से दिए गए हैं। यहाँ पर आपके ट्रे के लिए ऑप्शन है, तो आप मैनुअल फीड या ऑटो सेलेक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपकी जिस भी ट्रे में पेपर लगा होगा वो वहाँ से उस पेपर को उठा लेगा। यहाँ पर पेपर साइज़ दिया गया है, जैसा कि हमने शुरू में आपको बताया था कि आप पेपर साइज़ यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमारा जो साइज़ था वो नौ इंच वाला था तो आप ये नौ इंच वाला साइज़ यहाँ से ले सकते हैं। इसको यहाँ पर साइज़ टेन बोलते हैं। तो यहाँ से आप इस साइज़ टेन को सेलेक्ट कर लीजिए। मार्केट में जो Envelope मिलेगा आपको इसी साइज़ का मिलेगा। तो इसे ओके कर दीजिए और ओके करने के बाद यहाँ से इसको प्रिंट कीजिए। आप देखेंगे ये हमसे पूछेगा कि do you want to save new return address as a default return address. तो अगर आप इस एड्रेस को डिफ़ॉल्ट Return Address के तौर पर सेव करना चाहते हैं तो यहाँ से इसको सेव कर दीजिए। इसके बाद आपका प्रिंटर से प्रिंट निकलना शुरू हो जाएगा।
तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके से आपके Envelope पर Ms Word द्वारा प्रिंट कर दिया जाएगा। लेकिन ये जो प्रिंट है ये अभी इतना सूटेबल नहीं है। तो हम आपको एक तरीका और बताते हैं जिससे आप मैनुअल प्रिंट भी कर सकते हैं।
मैनुअल तरीके से Envelope को प्रिंट करने के लिए आप Ms Word open कर लीजिए और यहाँ पर पेज लेआउट में चले जाइए। पेज लेआउट में यहाँ पर आप लेटर सेलेक्ट कर लीजिए और ओरिएंटेशन में आप लैंडस्केप को सेलेक्ट कर लीजिए। अब बारी आती है मार्जिन की। तो मार्जिन आपको कस्टम सेलेक्ट करना है। कस्टम मार्जिन के लिए हम आपको लेंथ बता देते हैं अगर आपने लेटर सेलेक्ट किया है तो टॉप मार्जिन आपको डालना है 6.75 सेंटीमीटर और लेफ्ट मार्जिन आपको डालना है 7 सेंटीमीटर। इस तरीके से आप ये दोनों लेंथ सेट कर लीजिए और यहाँ पर ओरिएंटेशन जैसे आपने लैंडस्केप सेलेक्ट कर रखा ही होगा, इसे ओके कर दीजिए। जब आप ऐसा करेंगे तो आपको पेज पर दोनों तरफ ये मार्जिन सेट होके मिल जाएगा। तो जो सबसे पहली लाइन है आपको यहाँ पर रिटर्निंग एड्रेस टाइप करना है। रिटर्निंग एड्रेस टाइप कर लीजिए। देखिए जैसे कि हमने यहाँ पर कर रखा है, यहाँ पर हमने पहली लाइन में जो मार्जिन का स्टार्टिंग वाली लाइन है वहाँ पर हमने रिटर्निंग एड्रेस के तौर पर यहाँ पर प्रेषक हिंदी में टाइप किया है। ये आप देखेंगे देवलेस ट्वेंटी फॉन्ट है और हमने जो फॉन्ट साइज़ लिया है वो है अठारह। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इस तरीके से हमने ये टाइप कर रखा है। उसके नेक्स्ट लाइन में हमने यहाँ पर नाम और एड्रेस टाइप कर दिया है। अब इसके बाद हमने जो अगले टैब सेट किए हैं, एक टैब हमने 9 सेंटीमीटर पर सेट किया है और दूसरा टैब हमने सेट किया है 11 सेंटीमीटर पर। अब आप दोनों टैब को सेट कर लीजिए और उसके बाद एंटर करके इस तरीके से आप एड्रेस डाल सकते हैं। ये जो एड्रेस है ये हमने फॉन्ट साइज़ 22 में टाइप किया है और फॉन्ट है देवलेस 20। और उसके बाद शेप में जाके आप कोई भी शेप इस तरीके से दे सकते हैं डाक टिकट को चिपकाने के लिए। इसको आप सर थोड़ा सा साइड में लगा दीजिए। तो इस तरीके की सेटिंग जब आप करेंगे तो आप देखेंगे ये प्रीव्यू में आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। इसको करने के बाद सिंपल आपको प्रिंट देना है और प्रिंट देते ही आपका Envelope जो है बड़े ही सुंदर तरीके से प्रिंट होके आ जाएगा, जो कि Ms Word के ऑटोमेटिक Envelope printing से नहीं आता है। वैसे आपकी सुविधा के लिए इस फाइल को सेव करके आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया जाएगा ताकि आप इसे बतौर टेम्पलेट इस्तेमाल कर सकें। इसमें आप एक प्रयोग और भी कर सकते हैं, जिन लोगों को ज़्यादा Envelope Print करने की ज़रूरत है वो अपने सारे नाम की एक लिस्ट एक एक्सेल की फाइल में टाइप कर लें और उस फाइल को इससे Mail merge के थ्रू अटैच कर लें। Mail merge का वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डाल दूंगा। आपको सिंपल Mail merge इस्तेमाल करना है और आप यहाँ पर इस नाम की जगह कई सारे नाम भी टाइप कर सकते हैं और उन्हें बड़े आराम से प्रिंट कर सकते हैं। इसका प्रिंट हम निकाल के आपको दिखा देते हैं।
तो आप देखेंगे कि जो हमने मैनुअल तरीके से प्रिंट किया था वो कुछ इस तरीके से प्रिंट होके आया है और जो हमने Ms Word के Envelope printer से जो प्रिंट निकाला था वो कुछ इस तरीके से आया है। तो आप दोनों में अंतर देख सकते हैं। जो मैनुअल तरीके से जो प्रिंट हमने निकाला है वो बहुत ही बेहतरीन प्रिंट हुआ है। तो इस तरीके से आप भी अपने एनवेलप्स को प्रिंट कर सकते हैं और इस मार्जिन का इस्तेमाल करके आप बहुत अच्छे तरीके से अपने Envelope को प्रिंट निकाल सकते हैं। आशा है आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद।